नूलियस इनवर्बर ये वाग के वैज्ञानिक तरीके का निचोड है लैटिन में इसका मतलब होता है खुद देखो तो मानो दूसरे शब्दों में सवाल उठाते रहो रॉबर्ट हुक का कोई पॉर्ट्रेट मौजूद नहीं क्यों? क्या सूरे की ऐसी कोई नजर ना आने वाली ताकत है जिससे उनकी रफ्दार बदलती है? अगर हाँ तो वो काम कैसे करती है? क्या इसे समझाने के लिए गड़ित का कोई आसान सा नियम भी होगा? जैसे की हुक्स लॉफ इलस्टिसिटी नियम ने इस तरहे छिपकर रहना 13 साल पहले तब शुरू किया था जब रॉबर्ट हुक ने सरे आम उन पर लाइट और कलर से जुड़े अपने काम को चुराने का इल्जान लगाया था असल बे, रॉबर्ट हुक के बजाए आईजेक नियूटेन ने ही स्पेक्ट्रम आफ लाइट के रास को सुलजाया था सर्ब, मेरे ख्याल से आपको याद नहीं होगा, लेकिन कुछ साल पहले हम मिल चुके हैं जी हाँ, मिस्टर हैली माफ कीजेगा, मैंने तकलीफ ती नियूटेन को अच्छे से याद था, पिछली बार जब उन्होंने अपनी बात रखी थी, तो हुक ने उनके साथ क्या किया था आईजेक, मिस्टर हुक चाहते हैं कि आप अपने तीसरे वॉल्यूम के प्रिफेस में उनको भी धन्यवाद दे वो तो मैंने दिया है, उनको मिस्टर रेन और आपको धन्यवाद दिया है, जिनकी बज़ा से मैंने दुबारा इस्टरॉनमी के भारे में सोचा मिस्टर हुक पूरे लंडन में घूम कर ये कह रहे हैं कि लॉफ ग्राविटी आपने उनसे लिया है उसने दुबारा वही हरकत की, के जूट है, मैं अपने तीसरे वॉलियूम को ऐसे जूट के आगे बदनाम होने से पहले ही जला दूँगा हुक को छोड़िये, उसे कोई याद नहीं रखेगा, मगर आपकी आइडियास हमेशा लोगों के काम आएंगे कहा ना वो लो मेरा है, पहले मैंने उसे साबित किया था तो फिर तुरंट सबूत दिखाओ, हम भी तो देखें, वैसे भी हमने काफी इंतजार कर लिया है तुम्हें सिर्फ मेरी बात पर यकीन करना होगा खोखले दावे कहीं और चल सकते हैं, मगर यहां नहीं मिस्टर सबूत दिखाइए या चुप रही है, मिस्टर हुक उस नियूटन को तो मैं देख दोगा रॉबर्ट हुक की मौत बहुत पहले हो चुकी थी क्योंकि बुरी आत्मों के चलते उन्होंने अपनी सेहत विगार ली थी वो रोजाना वर्मवोर्ड, अफीम और मरकरी का नशा करते थे कुछ महीनों बाद नियूटन को उनकी जगे रॉयल सोसाइटी का प्रेसिडेंट चुना गया कहते हैं इन ही दिवारों पर कभी हुक का पोर्ट्रेट भी टंगा होता था कुछ लोगों को लगता है कि ऐसी ही किसी रात को आईसेक नियूटन ने आखिरकार रॉबर्ट हुक से अपना बतला चुका दिया